EWS संग्रख्यण कु सठीक ठावराईले सुप्रीम कोट चाकिरियो सिख्या खेत्ररे जारी रहिब दस्य प्रतिसत संग्रख्यण आर्थिक खेत्ररे अनग्रसर लोकुन कुम्मिलिब एही सुबिधा 2019 निर्बा अचन पुर्बरु एहाकु लागु करी थिले केंद्र स्रकार संबिधान रो मुलर धांचा कु लंगन करुथिबानेई होई थिला अभिजो आर्थिक खेत्ररे पच्छुआ बर्गोबा EWS ब्यक्तिमानंक पई दस्त प्रतिसत संबिधान रो मुलर धांचा कु लंगन करुण नहीं बोली कही चन्ति मामलार सुनानी करुथिबा पांचो जनिया खंडपिठा मत ध्यरू तीनी जन बिच्छार पति संबिधान सपक्ष्यरे मत रोखी चन्ति 2019 जन्वरी मासरी केंद्रो सरकार्णको बिभिन्न प्रतिस्थान रे नामलेखा एबंग चाकिरी खेत्रोरे आर्थिक भाबरे पच्छुआ स्रेनेरो लकोमानंको लागी दस्त प्रतिसत संग्रक्ठन वेवस्ता करा जै धिला सेही अनुसरे संसोदरे सहे तीनी तम संबिधान संसोदन चीठा पारित होई थिला मात्रो एहा को विरोध करी किछी संस्था एबंग व्यक्ती सर्बोच्चु अदालतंको द्वारस्थ होई थिले प्रधन विचरपती यू यू लोलिद विचरपती दिनेज महेश्वरी एस रविंद्र भट बेला एम ट्रिवेदी एबंग जेबी पार्दिवालंको नेई संबिधानी को खंड़ पिठो एहारो सुनानी करी राय संग्रखी तो रखी दिले सो मोबा रेहा प्रोकास पैची आई ये फैसला एक नए यूक की सुरूबात कह सकते हैं कि जिस तरीके से ये 91 में इस तरीके का रेजर्वेशन दिया गया था मगर 91 में जब इंद्रा साहिनी का जज्जमेंट आया तो ये माना 9 के 9 जज़ेश ने कि जिस तरीके से आर्थिक आधार अगर आप रेजर्वेशन का लेते हैं तो ये इसके बाद में कभी फिर इसके बाद गुजरात में एक बार जरूर दिया गया तर दस परसेंट रेजर कि समयधानी पीट की चार पीट ने जज्जमेंट बहुत बड़े थे उसके बाद जस्टिस तीन जजोज ने उसमें कहा कि ये जो संसोधन किया गया है वो समिधान की मंसा के अनुरूप है जबकि जस्टिस रविंदर भट और जस्टिस मुख नायमूर्ति लडित ने कहा कि ये समयधान की मंसा के विप्रित नहीं है और इस्ट्रूजन जो किया गया है वो समयधान की जो मूल भावना है या उसके अनुछेद है उसके अगेंस है सातरू अधिक दिन सुनानी ओ कोडिये टी काउंसिल करिबा परे सुप्रेम कोड सेप्टेमबर सतेश तरीक दिन एही मामलार राय संग्रक्खित रखी थिले सहे तीनी तम संबिधान संसुधन बईधोय बंग एहा संबिधान र मुल धांचा को उलंगन करू नहीं बोली कोड सांग्रक्ख्यान ने इस सहमत हेबा परे केंद्र सरकार्णकों एक बड़ा आसोस्ती मिली छी पिरो रिपोर्ट उडिस्सा रिपोर्टर